हेलो फ्रेंड्स, वल्कम तो डिजिटल लर्निंग 44 बांस अगेन, मैं हुखरितिका और मैं लकर आई हूँ डिजिटल मार्केटिंग विडियो डिटोरियंग्स देखते ही देखते हम डिजिटल मार्केटिंग के 12 लैसंस ने से 6 लैसंस कम्पेट कर चुके हैं और आज इस विडियो में हम डिजिटल मार्केटिंग का 7 लैसंस कम्पेट करेंगे इस 7 लैसंस में हम कुछ ऐसा टॉपिक करने वाले हैं जो इंपोर्टेंट होने के ताथ साथ बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक है आज शो抡 आप इस विडियो कula बहुत ध्यान से देखेंगे क्योंकि आज चुट र जो टॉपिक हम कवर करने वाले हैं उसका नाम है ब्लॉग आज़ ब्लॉगिंग सीखने के लिए इस विडियो को झुटूर देखेंगे द्यान से देखेंगे इस वीडियो में हम ब्लॉगिंग के हर एक concept को detail में discuss करेंगे First lesson में हमने search engines की working कवर की थी इस search engine कैसे work करता है हमारी website के web pages किस तरह से search engine के द्वारा index किये जाते है ये सब हमने first lesson में कवर किया था First lesson में हमने ये भी देखा था कि digital marketing है क्या और digital marketing का क्या scope है और second video में second lesson में हमने ये देखा था कि meta tags क्या होते है Digital marketing में SEO techniques use होती है और SEO के अंडर meta tags की बहुत important है तो हमने meta tags को second lesson में detail में discuss किया था अगर आपने वो videos नहीं देखिया है तो please इने देखिये हमने second lesson में ये भी सिखा था कि WordPress website पर meta tags को हम किस तरह से manage कर सकते है किस तरह से हम meta tags को SEO friendly बना सकते है हमने meta tags की recommended character length भी second lesson में discuss की थी और third lesson में हमने on page SEO की important techniques दिसकुची थी fourth lesson में हमने ये discuss किया था कि Alexa rank क्या है PR checker क्या है हम अपनी website की ranking को किस तरह से check कर सकते हैं और किस तरह से improve कर सकते हैं fifth lesson को हमने दो parts में divide किया था first part में हमने webmaster tool के बारे में discuss किया था और second part में हमने एक और important tool discuss किया था जिसका नाम था Google Analytics sixth lesson में हमने on page techniques discuss की थी keyword density क्या है keyword density का क्या role है आपकी website को improve करने के लिए URL optimization, image optimization हमने sixth lesson में discuss किया था तो ये सब topics बहुत important हैं और हमने इन topics को six lessons में discuss किया है इन वीडियो को देखिए और digital marketing experiment बने है आज हम seven lesson में blogging के बारे में सिखेंगे blogging क्या है, blogging के जूँम किस तरह से earning कर सकते हैं blogging को हम किस तरह से अपना profession बना सकते हैं blogging के क्या फार्डे है, blogging करने का सही बे क्या है इस तरह से हम blog create कर सकते हैं Google blogger कैसे बना सकते हैं या फिर wordpress पर blog किस तरह से बना सकते हैं इस lesson को भी हमने दो पार्ट में divide किया है lesson 7th A and lesson 7th B इस वीडियो में हम lesson 7th का first part discuss करेंगे lesson 7th A जिसमें हम Google blogger मनाना सिखेंगे और 7th lesson के second part में यानि की lesson 7th B में wordpress पर blog मनाना सिखेंगे तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए I'm sure आपके लिए ये वीडियो बहुत helpful रहेगी और आपको ये वीडियो बहुत interesting भी लगेगी हम blogging के बारे में detail में जानेंगे blogging के तुरू हम किस तरह से earning कर सकते हैं किस तरह से हम blogging पर SEO कर सकते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए blog क्या है basically blog word, web और blog को मिला कर बना है blog एक ऐसा platform है जहां पर आप information को एक systematic way में create कर सकते हैं blog के तुरू आप अपनी knowledge को लोगों के साथ share कर सकते हैं अपनी experience को लोगों के साथ share कर सकते हैं और जिसके तुरू आप घर बैटे earning कर सकते हैं blogging एक ऐसा profession है जिसमें आपको passive income होती है active income का मतलब है जितनी देर आप काम करते हैं जिल देर आपको pay लाजाएगा जैसे कि आप कहीं job करते हैं या से कोई business भी कर रहे हैं जब तक आप काम करते रहेंगे तब तक आपको उसका payment मिलता रहेगा लेकिन blogging के थूरू आपकी passive income होती है passive income का मतलब है royalty income all time income जिसका मतलब है अगर आपके blog पर एक बार earning स्टार्ट हो जाती है तो वो lifetime चलने वाली है अगर आप अपने blog पर new post करना बंग भी कर वेते हैं तो भी जब तक आपका blog search engine पर रहेगा जब तक आपके blog पर searches रहेंगी उसके थो आपकी earning होती रही अगर एक बार आपकी earning स्टार्ट हो गए है तो वो lifetime earning रही है अगर आपका blog searches में रहेगा जब blogging का concept आया था शुरू-शुरू में लोग blogging को वो अपनी hobby की तरह treat करते थे लोग blogging अपने shop के thought करते थे अपने experience अपने interest को blog पर share करते हैं लेकिन आज की time में blogging profession में convert हो चकता है ऐसे बहुत से लोग हैं जो सिरफ blogging ही करते हैं और blogging के थूँ अच्छी खासी earning करते हैं इंडिया में भी बहुत से लोग हैं जो की blogging करते हैं आमित अगरवाल, हर्श अगरवाल और फैजल फ़ारुखी यह इंडिया में top bloggers हैं आप भी top bloggers में अपना नाम ला सकते हैं इस video को देखिए इसमें हर एक concept को clear किया गया है मैंने इस video में ब्लॉग के बाले में detail में discuss किया हैं किस तरह से हम ब्लॉग को create कर सकते हैं हर एक step को मैंने detail में discuss किया है blogging करने के लिए कोई फ़रण नीपड़ता कि आपके पास कोई बड़ी degree है या फिर आप कोई doctor है या फिर engineer है आपको कोई भी interest है आपको कोई भी knowledge है आप blogging के थ्रू उसे share कर सकते हैं और उसके थ्रू earning कर सकते हैं और blogging के थ्रू आप digital marketing भी कर सकते हैं digital marketing में blogging बहुत important है blogging के साथ chart आपको SEO भी आनी जुरी है SEO techniques भी आनी चाहिए क्योंकि आपने blog तो बना लिया लेकिन उसे logo तब कैसे कहुंचाना है अपने blog को किस तरह से improve करना है अपने blog की ranking कैसे improve करनी है तो आपको SEO techniques आनी जुरी है जिसमें हमेशा changes आते रहते हैं तो आपको SEO सीखनी है और साथ ही साथ SEO में आपको updated रहना है कोई भी knowledge हो आप किसी भी field में हो आपको उसमें updated रहना चाहेगे आपको उसमें hard login के साथ साथ smart login भी करनी है एक बार एक कार्बेंटर होता है उसे अपने काम के लिए रोज लक्री की जुरूरत पर दिली है तो वो रोज पेड कार्टने लापा था और उसका काफी अच्छा काम था अपने कार्बेंटरी का काम बार लेकिन दीरे दीरे उसकी काम में कुछ कमी आणी में शेरी होता है जितने पेड वो पहले कात लेता था उतने पेड अब वो नहीं कात neuen वो महसूस कर रहा था कि जितनी महनत मैं अभी कर रहा हूं, उतनी महनत करने से मैं पहले जादा पेड काट लिए था जादा लख़ी काट लेकिन अब ऐसा नहीं हो रहा है, अब मैं कम पेड काट पा रहा हूं, अब मेरी जादा महनत लग रही है और आउपट कम मिल रही है वो रोज अपनी परफॉमेंस को सुधाने के लिए और महनत कर रहा था और एनर्जी लगा रहा था और महनत कर रहा था कि जिस तरह से मैं पहले पेड़ काट लेता था अब भी मैं वैसे ही काट सकुनू अब अब कर रहे हैं वो omना से लगर जखनाताथ कि उसकी सुधाने के टॉपॉमंच ली जए जब लगही है तो एक बब पॉर्चानी अपनी परफॉम से शियर कर दा स splash मैं पेड काट रहा हूं, उतनी ही मैनत कर रहा हूं, लेकिन जितनी लगडी मैं पहले काट पाता था, उतनी लगडी मैं नहीं काट पाता हूं। ऐसा क्यों हो रहा है? तो उससा दोस कहते है, तुम सिरफ ये देख रहे हो कि तुम कितनी महनद कर रहे हो और तुमें उतना रिजर्ट नहीं मिल रहे है तुम यह नहीं देख रहे हो कि जिसके थू तुम लपडियां काटते हो तुम्हारी एक्स, तुम्हारी कुलहारी वो तुमने कितनी मैंटेन की है कितने टाइम से तुम उस कुलहारी से पेड काट रहे हो उसको अपडेट करने की ज़रूरत है कि नहीं उसे शार्ट करने की जरूरत है तुम्हारी कुलहाडी में कमी है तुम्हें अपनी कुलहाडी शार्ट करने की जरूरत है उसे अपने काम के साथ ताथ अपनी कुलहाडी पर भी ध्यान देना चाहिए अगर वो पहले अपनी कुलहाडी को शार्ट कर लेता वो हाड वर्ब के तार साथ वोड़ा smart work भी करता तो शायद उसे इतनी परिशानी नाम होती वो टाइम पर अपने खुल हाडी को शाप कर लेता और उसको इतने दिन इतनी परिशानी नहीं जई है इसी तरह कोई भी काम हो, आपको महनत भी करनी है और साथ में उस काम में आपको updated भी रहना है हर काम में कोई ना कोई changes आते रहते हैं इसे तरह SEO में भी changes आते रहते हैं आप SEO कर रहे हो, SEO techniques सीख चुके हो ये किन SEO techniques सीखने के बाद आपको SEO techniques में updated रहना जूरी है तो चलिए 7th lesson स्टार्ट करते हैं मैंने आपते पहले भी कहा कि इस वीडियो में हम 7th lesson का फॉस्ट पार करेंगे Lesson 7a जिसमें हम Google Blogger पर ब्लॉग क्रिएट करना सीखेंगे और 7th lesson का 2nd पार हम next video में करेंगे जिसमें हम यह डिस्कस करेंगे कि WordPress पर ब्लॉग कैसे बना जाते हैं 7th lesson में हम यह बेखेंगे कि ब्लॉग क्या है हम अपने ब्लॉग और Google Adsense को किस तरह से लिंक कर सकते हैं किस तरह से हम अपने ब्लॉग को Google Adsense के द्वारा एप्रूब करवा सकते हैं अपने blog को approve होने के लिए हमारी website या blog पर कितनी minimum post या articles होने चाहिए हम इस वीडियो में एक discuss करेंगे कि blogging की basic concepts क्या है blogging करने के लिए हमें किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है Google Ads के द्वारा approve होने के बाद Google Ads के क्या क्या restrictions है blog short form of web blog online diary है जो हम लगातार update करते हैं blog हमेशा visitors के लिए लिखा जाता है blogging के द्वारा आप भी घर बैठे पैसे कमा सकते हैं इसके लिए आपको कोई investment की भी जरूरत नहीं होती बस आपको content लिखना होता है अगर आपका content अच्छा है तो आपका blog बहुत जल्दी popular हो जाएगा जब आपके blog पर visitors ज्यादा हो जाते हैं तो आप Google Adsense के लिए apply कर सकते हैं Google Adsense एप्रूब होने पर Google आपको एक code देता है जो आप अपने blog में insert करते हैं blog में Google Adsense code insert करने पर आपके blog में advertisement automatically show होती है जब भी कोई visitor आपके blog पर किसी advertisement पर click करता है तो Google Advertiser से कुछ निश्चित amount चार्ज करता है और उसका लगभग 40% हिस्सा आपको देता है advertisement के charges अलग-अलग होते हैं उसी के according आपको भी आपका हिस्सा मिलता है blogging बहुत ही असान टिक्नीक है आईए इसे हम 4 steps की मदद से समझते हैं Step 1 सबसे पहले आपको Google Blogger या WordPress पर blog बनाना है Google Blog बनाने का तरीका हम अगले लेसन में सीखेंगे Google Blog बनाने का कोई charge नहीं होता यह बिलकुल free service है Step 2 Blog बनाने के बाद आपको अपने blog के लिए 40 से 50 quality articles लिखने होंगे ध्यान रहे आपके articles meaningful हो और कहीं से copy ना किये गए हो आपके adsense की income आपके articles की quality के according ही होती है इसके लिए articles की quantity से कोई समझोता ना करें ना ही किसी का article copy करें Step 3 Visitors के बढ़ने का इंतजार करें आप visitors को बढ़ाने के लिए SEO techniques भी use कर सकते हैं Step 4 Articles और visitors की conditions पूरी होने पर Google Adsense के लिए apply करने के लिए Google Adsense approved होने पर आपको Google द्वारा एक code दिया जाता है जो आपको अपने blog में insert करना होता है अगर आपका किसी कारण Adsense approved नहीं होता है तो निराश ना हो आप दुबारा उन कारणों को दूर करें जिनके कारण आपका Adsense account disapprove हुआ है Adsense approved होने पर आपके blog में automatically advertisement show होने लग जाती है जब कोई visitor आपके blog पर किसी advertisement पर click करता है तो Google Advertiser से कुछ amount charge करता है और आपको उसका लगभग 40% हिस्सा मिलता है पर ध्यान रहे उन advertisements पर ना तो आप click करें ना ही किसी और को उन advertisements पर click करने के लिए force करें Otherwise आपका Adsense account permanent band हो सकता है Blogging के लिए Google AdSense guidelines को हमेशा ध्यान में रखें Tips for bloggers हमेशा quality articles लिखें और attractive title दें आपके articles टाइटल के relevant हो और article का content sufficient हो Article में दी गई जानकारी पूरी होनी चाहिए अच्छे article की length approximately 500 से 600 शब्दों की मानी जाती है Article में जरूरत के अनुसार bold, italic और रंगों का उप्योग करें Articles को interesting बनाने के लिए जरूरत के अनुसार आप अच्छी images भी insert कर सकते हैं कभी किसी का article copy-paste ना करें Articles हमेशा visitor के interest के according लिखे, keywords के according नहीं तो हमने देखा कि blog क्या है blog और google actions को हम किस तरह से link कर सकते हैं हमने ये discuss किया कि हम अपने blog के थो google actions पर apply कर सकते हैं अब हम step by step google blogger पर blog create करना सिखिए सबसे पहले कोई भी internet browser open करें और www.blogger.com पर click करें ये screen खुलने पर create your blog पर click करें Google blogger पर blog बनाने के लिए आपका Gmail account होना जरूरी है अपने Gmail account से sign in कीचिए और अपनी profile confirm करने के लिए create a blogger file पर click करें आप google plus profile भी create कर सकते हैं अब हम blogger file पर click करेंगे अब अपना नाम enter करें और अपनी profile confirm करें अब got it पर click करने के बाद dashboard open हो जाएगा आप हिंदी भाशा में भी blog बना सकते हैं अब create new blog पर click करें अब title text box में अपने blog के लिए अपनी इच्छा अनुसार कोई title दें आपका title आपके blog keyword के अनुसार होना चाहिए हम SEO technology title दे रहे हैं इसके बाद आपको blogging address डालना है blogging address की सहायता से लोग आपके blog तक पहुँचते हैं हमने SEO blogspot.com एंटर किया अब आप देख सकते हैं कि यह blog address अवेलेबल नहीं है अब इस address में कुछ बदलाव करने होंगे जब तक available address ना मिल जाए देखिए SEO tag 44.blogspot.com एंटरेस अवेलेबल है मतलब हमारा blog address create हो सकता है अब आगे हमारे पास templates की option है template हमारे blog का design होता है हम अपनी इच्छा से कोई भी template अपने blog पर लगा सकते हैं हम simple template चूज कर रहे हैं simple template को select करने के बाद create blog पर click करें तो देखिए हमारा blog create हो जाएगा यह हमारे blog का dashboard है यहां sidebar में कई option हैं जिनमें से हम new post बना सकते हैं या old post देख सकते हैं या अपनी इच्छा नुसार blog पर बदलाव कर सकते हैं अब हमें अपने blog पर post create करनी हैं उसके लिए dashboard पर new post पर click करें अब create post की screen आने पर हमें सबसे पहले post का title देना है जैसे की हमने title दिया SEO definition title के बाद नीचे body part में हम अपनी post के related जानकारी दे सकते हैं body part में हम जो भी content लिख रहे हैं उसमें अपनी इच्छा के अनुसार कई changes कर सकते हैं जैसे की characters को bold, italic या underline कर सकते हैं उसके लिए हमें जिस character या वाक्य को bold या italic करना चाहते हैं उसे select करना है और bold B पर click करना है अब देखिए वाक्य SEO stand for search engine optimization अब bold characters में हो गया है इसी तरह हम किसी भी वाक्य को italic या underline भी कर सकते हैं इसी तरह उपर दिये गए tools की मदद से हम content में images या links भी insert कर सकते हैं इसमें ये labels की भी option है लेबल्स में हम कुछ इस तरह के keywords डाल सकते हैं जो की search ranking improve करने में मदद करते हैं जैसे कि हमने labels add किये SEO, Optimizing, Earning आप इस schedule की option से अपनी post की timing अपने अनुसार schedule भी कर सकते हैं पोस्ट तयार होने पर publish बटन पर click करें हम अगर अपनी post को बाद में post करना चाते हैं तो save पर click कर सकते हैं और बाद में publish कर सकते हैं preview बटन पर click करने पर आप अपने blog का preview देख सकते हैं dashboard पर देखिए sidebar पर और भी कई options हैं जैसे की stats stats हमें हमारे blog में हमारे कितने viewers हैं ये सब जानकारी देता है stats में हम ये भी जान सकते हैं कि कौन सी country से कितने viewers हमारे blog पर आ रहे हैं अब dashboard पर next option है comments comments पर click करने पर हमें viewers के comments प्रापत होते हैं आप अपनी इच्छा के अनुसार comments को delete, remove content या spam कर सकते हैं next option है earnings इस पर click करने से Google Adsense से हमने कितनी earning की है उसकी जानकारी हमें मिलती है blog के द्वारा money earn करने के लिए हमें Google Adsense पर apply करना पड़ता है जो की हम आने वाले lessons में discuss करेंगे अब next option है campaigns campaigns एक ऐसा platform है जहां हम अपनी इच्छा से कोई भी ad create कर सकते हैं ad के द्वारा हम अपने blog पर traffic बढ़ा सकते हैं next option है pages इस option से हम अपने blog के लिए basic pages बना सकते हैं जैसे की contact page, about page, disclosure page next option है layout layout option में आप अपने blog का layout देख सकते हैं आप अपने blog का design, favicon, layout इस section में change कर सकते हैं अब हमारा blog कुछ इस तरह से दिख रहा है हम अपने blog का layout change करने के लिए template designer पर click करते हैं template design पर click करने के बाद templates background, adjust width, layout options आदी में से choose कर सकते हैं अब हम अपने blog का template design बदल रहे हैं इसके लिए हम other template पर click करेंगे अब देखिए हमारे blog का design change हो गया है इस तरह आप अपने इच्छा अनुसार अपने blog का template design बदल सकते हैं background setting पर click करने पर हम अपने blog की background भी बदल सकते हैं अब हमारे पास layout option भी है अपने इच्छा अनुसार layout पर click करें और layout settings होने पर अंत में आपको apply to blog बटन पर click करना है अगला option है template इस पर click करने पर हम देख सकते हैं की हमारा blog desktop और mobile पर कैसा दिखता है हम mobile के लिए भी templates adjust कर सकते हैं templates option जैसे की simple, dynamic view, picture window, awesome in, watermark, eternal travel और custom आप अपनी इच्छा अनुसार किसी भी template design पर click कर सकते हैं और आपके blog की template design mobile के लिए change हो जाएगी अब हमारे पास है settings की option settings पर click करें और screen पर देखें यहां आप अपने blog का title, description, edit कर सकते हैं आप अपने blog का address भी change कर सकते हैं scroll down करने पर देखिए नीचे option है add authors इस option में आप अपने blog पर post या और activities करने के लिए authors add कर सकते हैं इसके लिए add authors पर click करें और फिर invite authors पर click करें dashboard पर view blog बटन पर click करने पर आप अपने blog का view देख सकते हैं Okay friends, so आपने इस वीडियो में blog के बारे में जाएं I hope आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा होगा क्योंकि इस वीडियो में हमने बहुत ही interesting topic cover किया है I hope आपको blog के बारे में काफे कुछ समझ आ गया होगा अगर आपको अभी भी कोई doubts हैं आपको समझ नहीं आया है तो इस वीडियो को दुबारा देखे अच्छे से ध्यान से इस टुटोरियल को देखे I'm sure आपको blog अच्छे से समझ आता है आपने इस वीडियो में देखा कि blog क्या है Google Adsense और blog को आप किस तरह से link कर सकते हैं आपने step by step ये देखा कि Google Blogger पर हम blog को कैसे create कर सकते हैं किस तरह से हम अपने blog को manage कर सकते हैं किस तरह से अपने blog के layout चेंज कर सकते हैं settings लेख सकते हैं किस तरह से हम Google Blogger पर new post लेख सकते हैं अपने blog की themes चेंज कर सकते हैं layout चेंज कर सकते हैं हमने गूगल ब्लॉगर पर हर एक option को step by step discuss किया तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए मैंने आपसे पहले भी कहा कि ब्लॉगिंग एक profession बन चुका है आप ब्लॉगिंग के through earning कर सकते हैं अगर आप ब्लॉगिंग सही way में, systematic way में करते हैं SEO के साथ updated रहते हैं तो आप top google bloggers में आ सकते हैं आपको ब्लॉगिंग से earning करने के लिए कोई भी investment की ज़रूरत नहीं है आपको सिरफ एक अच्छा content डालना है आप जो भी अपने ब्लॉग पर content डालते हैं वो कहीं से भी copy किया हो नहीं होना चाहिए आप अपने ब्लॉग पर कुछ भी post करते हैं वो interesting होना चाहिए उसमें कोई ना कोई information होनी चाहिए वो बिल्कुल unique content होना चाहिए तो आपको टॉप bloggers में आले से कोई भी जो सकता मैंने आपसे ये भी कहा कि blogging के साथ साथ आपको SEO techniques भी सीखी है SEO techniques के साथ भी update रहना है क्योंकि जब आप blog बना लेते हैं तो SEO आपके blog को लोगों तक पहुँचने में help करता है आपके blog या website की ranking को improve करने में help करता है SEO की काफ़ी techniques हैं जो हम हर एक lesson में discuss कर रहे हैं I hope आप सभी videos को देख रहे हैं अभी तक हमने जितने भी lessons cover किया है हर एक lesson में important topics हैं हर एक lesson में digital marketing के बारे में बताया गया है SEO के बारे में बताया गया है इस video में हमने 7th lesson का 1st part किया है अभी हमारा 7th lesson complete नहीं हुआ है हमने इस video में 7th lesson का 1st part complete किया है 7th lesson का 2nd part हम next video में करेंगे जिसमें हम यह देखेंगे WordPress पर vlogging किस तरह से की जा सकती है किस तरह से हम WordPress पर vlog create कर सकते हैं तो हर एक video को ध्यान से देखिए follow कीजे मैं हमेशा आप से यह कहती हूँ कि हर एक video को ध्यान से देखिए हर एक video को follow कीजे अगर आपको कोई भी queries हैं doubts हैं तो आप comment कर सकते हैं मेरी team आपको reply करने के लिए हमेशा तयार है तो आप इन videos को देखिए और digital marketing में experiment बने अगर आपको यह video अच्छी लगी आपके लिए helpful रही हो तो प्लीक इसे like कीजे और प्लीक digital marketing tutorials देखने के लिए इस चैनल को subscribe करना नाम लिए Thank you so much